किसान मित्रों नमस्कार। आज मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ किसानों का सबसे नजदीक का मित्र, सबसे हितैषी मित्र पक्षी टिटहरी। ये आप अंडे देख रहे हैं, टिटहरी के अंडे। ये एकदम खुले आसमान के नीचे पहाड़ी पर छोटे छोटे कंकर को बीनकर ये अपना घोंसला बनाती है। टिटहरी एक ऐसा पक्षी है जो कि अपना सत्य नहीं छोड़ा। बाकी सभी जानवर इधर उधर बैठ जाते हैं। कई सजीव जीवों ने अपना सत्य छोड़ दिया, पर टिटहरी ने अभी भी अपना सत्य नहीं छोड़ा। टिटहरी कभी भी बरसात में, रात में, आंधी में, तूफान में किसी पेड़ की डाली टहनी पर नहीं बैठती। वो जमीन पर ही अपना आसरा करके बैठती है और जमीन पर ही अपने अंडे देती है। ये किसानों के लिए एक सायरन का काम करती है। अगर किसान के खेत में कोई जानवर, जंगली जानवर आ गया तो वो अलग अलग तरह की आवाज निकालती है। अगर खेत में उसी खेत के मालिक का कुत्ता चला जाए तो वो अलग आवाज निकालती है। सियार या गीदड़ अगर चला जाए तो अलग आवाज निकालती है। नील गाय अगर चली गई तो अलग आवाज निकालती है। सांप, बिच्छू या गोहेरा अगर आ गया तो वो अलग आवाज निकालती है। ये एक ऐसे संकेत के साथ आवाज निकालती है जिससे किसान सचेत हो जाता है कि उसके खेत में कोई नुकसान करने वाला जीव या नुकसान करने वाला जानवर आ गया है। किसानों को सावधान करने वाली टिटहरी के अंडे, ऐसा ये किसानों की और पौराणिक लोगों की ऐसी मान्यता रही है कि इसके अंडे वो ऊंची जगह पर देती है। ऐसे कुछ सुकून बुजुर्ग लोग मानते थे, जैसे चिड़ियों का रेत में नहाना, बारिश का आगमन, गिरगिट का रंग बदलना, बारिश का आगमन, चींटियों का अपने बिल से अंडे ऊपरी स्थान पर ले जाकर दूसरी जगह स्टोरेज करना, बरसात का आगमन का संकेत, कोयल का बोलना, बरसात का आगमन का संकेत, कोयल के अंडे पेड़ के ऊपरी हिस्से में देना, मध्य भाग में देना, ये नीचे के भाग में देना, ये भी बरसात के अच्छी मध्यम व तेज आने के संकेत दर्शाता है।
अक्सर किसान पेड़ पौधों के ऊपर लगने वाले जो कि परंपरागत तरीके से पहचान करते हैं, आक के ऊपर जब फूल आए तो वो एक अलग पहचान मानते हैं, खेजड़ी के ऊपर सांगरी अधिक आए तो अलग पहचान मानते हैं, कैर के ऊपर अधिक फूल आए, अधिक कैर लगे तो अलग विचार मानते हैं। ये किसानों का सबसे शुभ चिंतक टिटहरी का अंडा ये संकेत दे रहा है कि इस बार बरसात अच्छी है और तेज बरसात है।